समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में जबरदस्त प्रदर्शन किया है और देश में तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। सपा ने यूपी में 80 में से सैंतीस सीट जीती है, लेकिन चुनाव नतीजों में कुछ सीटों पर जो फैसले आए, उससे लोग अब भी हैरान हैं। और ऐसी ही एक सीट थी उत्तर प्रदेश की फैजाबाद सीट। अयोध्या फैजाबाद संसदीय क्षेत्र में पड़ता है, जहां चुनाव से पहले जनवरी में बीजेपी ने श्रीराम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा करवाई थी। मोदी सरकार ने बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर बनने को अपनी बड़ी उपलब्धि के रूप में पेश किया था, लेकिन बीते मंगलवार को जब नतीजे आए तो बीजेपी इस सीट पर हार गई। बीजेपी की ओर से मैदान में थे दो बार से अयोध्या से ही सांसद रहे लल्लू सिंह, जिन्हें समाजवादी के पुराने नेता अवधेश प्रसाद ने हरा दिया। हार का अंतर पचास हजार वोटों से अधिक था। लोग अवधेश प्रसाद की इस जीत को बीजेपी के हिंदुत्व के कैंपेन का जवाब मान रहे हैं। अंग्रेजी अखबार हिंदुस्तान टाइम्स को दिए एक इंटरव्यू में अवधेश प्रसाद ने कहा है कि मैं बीजेपी के खिलाफ नहीं लड़ रहा था, ये लोग थे जो बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे थे। सबसे ज्यादा समर्थन हमें दलितों से मिला।